राजधानी शिमला के राजगे वरिष्ट माध्यमिक पाथशाला भट्टा कूफर में मंगलवार को चार दिवसिया अंदर 19 गर्ल्स जोनल टूर्णामेंट का शुभारम किया गया इस मौके पर जिला उपायुक्त अमित कशप ने बत और मुख्यती थी शिर्कत की इस गर्ल् के वरिष्ट माध्यमिक पाथशाला भट्टा कूफर में मंगलवार को चार दिवसिया अंदर 19 गर्ल्स जोनल टूर्णामेंट का शुभारम किया इस दौरान कारिक्रम में जिला उपायुक्त अमित कशप ने बत और मुख्यती थी शिर्कत की इस खेलकूद प्रतियोगिता के बच्चों का सर्वांगिन विकास होता है अज से जो है अंडर 19 गर्ल्स टूर्णामेंट है जो कि शिम्ला जोन का टूर्णामेंट है जो कि आज चुरू है और 19 को 19 तारिक तक यह चलेगा जिसमें कि हमारे कुछ स्पोर्स इवेंट्स होंगे जैसे कबड़ी है कोफो है और इसमें 24 स्कूल्स शुर्णा के बाग ले रहे हैं कम से कम 450 लड़की इसमें पार्टी स्पेश कर देश है जैसे की टाइम की टाइम यहां होते रहते हैं टूर्णामेंट साब के स्टेट में तो यह एक कड़ी है उसमें यह फ्लेटफॉर्म है अभी जोन का है उसके पायुक्त अमित कशप ने कहा कि खेलों से बच्चों में प्रतिसपर्धा और एक टीम के रूप में खेलने की भावना जागरित होती हैं जो भविश्य में युवा पीड़ी के लिए लाबदायक साबित होगी कि आज जो है यहां बटा कफोर स्कूल में अंडर नाइंटीम गर्ल्स स्पोर्ट्स टूर्नमेंट जो है उसका आज शोबारम हुआ है यह टूर्नमेंट जो है लगवख चार दिन के लिए चलेगा अलाकि मौसम इस समय बारिश हो रही है परंतु जैसी बारिश होगी तो य जरूरी नहीं कि आप जीते हैं परंतु आपके करेक्टर का जो है सही पिचान तब होती है जब आप गिर के खड़े होते हैं और कुने जो है आप जीत जो है प्राप्त करते हैं ब्योरो रिपोर्ट सिटी चैनल शिम्ला